साई की बात माथे पर तिलक लगाते हो न और उदी जल लेते हो तो कैसे न उदी तुम्हारी रक्षा करे मेरे बचे मैं तो हमेशा तुम्हारी रक्षा करता हूँ हमेशा मेरे बचे और सुनो मेरे बचे तुमने तो हाल ही में देखा भी है न मेरे बचे कि मैंने तुम्हारे परिवार को बचाया ये जानते हो ना तुम तुमने ये अनुभव भी किया मेरे बचे जानते हो ना कि तुम्हारा साही ने तुम्हें बचाया और मानते भी हो तुम्हेरे बचे फिर किस बात का डर है तुम्हें तुम बे खौफ होकर जिया करो मेरे बचे खुल कर अपनी जिंदगी को ज जीओ, तुम्हारा साही हमेशा तुम्हारी रक्षा करेगा, और तुम्हारे परिवार की भी मेरे बचे, और सुनो मेरे बचे, तुम्हारे मन में प्रश्ण हमेशा ये उठता है ना, कि जो पापी इंसान है, वो हमेशा खुश रहता है, जो पापी इंसान है, जो बार बार प तक नहीं भड़ता, तब तक मैं उस इंसान को, उस व्यक्ति को कुछ नहीं कहता, मैं सिर्फ देखता हूँ कि वो किस हद तक गिर सकता है, उसे बार-बार मौके देता हूँ, सुधरने के अफसर देता हूँ, लेकिन अगर वो फिर भी नहीं सुधरता और उसका पाप का भर जाता है न तो मैं उसे वो दंड देता हूँ, वो दंड देता हूँ, कि जो किसी की रूख आप जाए, तुम देखना मेरे बचे, जब तुम इतना सच की रहा पे चलते हो, इतनी सचाई की साथ में काम करते हो, उसके बावजूद तुमें इतने संघर्ष करने पड़ते है तो सोचो मेरे बचे, जो जाने अंजाने ये सब करते हैं, उन्हें कितना भुगतना होगा, लेकिन उसका सब का एक सही समय होता है, एक निर्धारित समय होता है मेरे बचे, वो समय भी जल्द आएगा मेरे बचे, जल्द आएगा, तो अपने मन से ये प्रशन निकाल दो मेर मेरे बच्चे बहुत जल्दी मिलेगा और सुनो मेरे बच्चे कुछ अपने बच्चों से कहना चाता हूँ जो तुम मेरे सामने बैठ कर इतना रोए मेरे बच्चे मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा मेरे बच्चे हाँ ठीक है मेरे बच्चे मैंने सुन लिया जो त तुम्हारे हिसाब से होगा सब कुछ हो जाएगा और उस समय पर भी हो जाएगा बस रोना बंद करो तुम जिस तरह से रोते हो ना तुम्हारे साइगा कलेजा फटता है मेरे बचे मुझे नहीं अच्छा लगता जब तुम मेरे सामने बैठ कर रोते हो तुम मत रोया करो मेरे देना चाहता हूँ, साबधान करना चाहता हूँ, कोई इनसान तुम्हें कुछ चीज बेचना चाहता है, कुछ ऐसी चीज मेरे बच्चे, जिसे खरीद कर तुम्हें नुकसान हो सकता है, उसे मत खरीदो मेरे बच्चे, वो तुम्हारे लिए नुकसान दे है मेरे बच्चे, वो कभी मत खरीदना वो तुम्हें बहकाने की और बेवकुफ बनाने की कोशिश कर रहा है मेरे बच्चे वो सौधा नुकसान का है उसे मत लेना मेरे बच्चे बिलकुल मत लेना और सुनो मेरे बच्चे बहुत जल्द तुम्हारे पास उधी आने वाली है किसी के द्वारा से किसी के माध्यम से तुम्हारे पास बहुत जल्दी उधी पहुंच जाएगी मेरे बचे तुमने कहा था ना कि साई उधी नहीं है तो देखो मैं उधी पहुंचा रहा हूँ तुम्हारे साई के आश्रवाद से तुम्हें उधी मिल जाएगी मेरे बचे और मेरे कुछ बच्च और कुछ अपने बच्चों को मैं कहना चाहता हूं कि उन्हें स्वप्न दर्शन दूंगा मैं आज आज उनके सपने में आऊंगा और उन्हें कुछ पताऊंगा और कुछ मेरे बच्चों के आखों के नीचे इतने काले गड़े इतने काले घेरे बन चुके हैं कि वो इतना चि देखो कि तुमने क्या कर लिआ है मेरे बचे इतना मुर्चाया हुआ चहरा मेरे बचे क्यों मुझे बिल्कूल अच्छा नहीं लगता अपने स्वास पर ध्यान दो तो मैं क्यूं बैठा हूँ मेरे बचे, तेरी चिंता करने मैं बैठा हूँ ना, तो तो बस अपने करम करना मेरे बचे, अच्छे से अच्छा खा, पी, अच्छे से अच्छा घूम मेरे बचे, बाकी मैं हूँ मैं सब करूँगा मेरे बचे, आनंद में रहो, अपने साही के भजन करो, भक्ती करो मेरे बचे, यही तो साहीं भक्ती है मेरे बचे, चो मैंने तुम्हें दी है, इसमें खुश रहो ना मेरे बचे, इसमें खुश रहो खुश रहो, आज का रातरी साही संदेश, समाप्तुवा